जय हिंद दोस्तों, आज हम इस वीडियो में कक्षा-9वीं विषय विज्ञान का NCERT पढ़ने वाले हैं। NCERT कक्षा-9वीं का हम पूरा कंप्लीट कराएंगे, इसलिए वीडियो आप पूरा देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा। NCERT आज के डेट में सभी को पढ़ना अनिवार्य हो गया है, क्योंकि हर एक कंपटीशन एग्जाम में NCERT से भर भर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो उसी को ध्यान में रखते हुए हम आपके लिए NCERT नोट्स का पूरा वीडियो बनाएंगे, जितने भी अध्याय हैं NCERT के। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, आपको समझ में ज़रूर आएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करें और देखते हैं कि कक्षा-9वीं के विज्ञान विषय का पहला अध्याय क्या है। तो देखिए, पहला अध्याय जो है हमारे आसपास के पदार्थ। तो आज हम इस अध्याय में या इस वीडियो में पदार्थ के बारे में जानेंगे। सबसे पहले देखते हैं कि पदार्थ किसे कहते हैं। तो देखिए, संसार की सभी वस्तुएं जिस सामग्री से बनी है वैज्ञानिक उसे पदार्थ कहते हैं। मतलब संसार में जितने भी वस्तुएं हैं वो सब पदार्थ ही हैं। परिभाषा की हम बात करें तो देखिए, वे वस्तुएं जिनका द्रव्यमान होता है और स्थान घेरती है पदार्थ कहलाता है। मतलब वे वस्तुएं जिनका क्या होगा, भार होगा, मतलब द्रव्यमान होगा, भार होगा, और आयतन, ठीक ना, मतलब स्थान, स्थान घेरेगी तो उसको क्या कह देंगे, उसको पदार्थ कहेंगे। अब देखिए, प्राचीन भारत के दार्शनिकों ने पदार्थ को पंचतत्व वायु, पृथ्वी, अग्नि, जल और आकाश से बना बताया और पदार्थ को इन्हीं पंचतत्व में वर्गीकरण किया है। कहने का मतलब है, जैसे आपने सुना होगा, क्षिति जल पावक गगन समीरा, पंचरचित यह अधम शरीरा। तो जो भारतीय दार्शनिक हैं उन्होंने पहले ही बता दिया कि जो हमारे शरीर का निर्माण हुआ है वो पांच तत्वों से हुआ है। ठीक है, उनमें कौन कौन से हैं, वायु, पृथ्वी, अग्नि, जल, आकाश। ठीक है ना। अब आगे देखते हैं तो देखिए, सभी पदार्थ कणों से मिलकर बने होते हैं। जितने भी पदार्थ हैं उन किससे मिलकर बने होते हैं, कणों से मिलकर बने होते हैं। पदार्थ के कण अत्यंत सूक्ष्म होते हैं, बहुत ही छोटे होते हैं। ठीक है, पदार्थ के कणों के बीच रिक्त स्थान होता है। पदार्थ के यदि कण हैं तो उनके बीच में रिक्त स्थान होगा। ठीक ना। पदार्थ के यदि क्या है, पदार्थ यदि है तो उनके कणों के बीच ये रिक्त स्थान पाया जाएगा। पदार्थ के कण निरंतर गतिशील होते हैं। जो पदार्थ के कण होंगे वो निरंतर गतिशील होंगे, ठीक है, निरंतर गतिशील होंगे। पदार्थ के कण एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, आकर्षित भी करेंगे एक दूसरे को पदार्थ के कण। पदार्थ के कणों में गतिज ऊर्जा होती है और तापमान बढ़ने से कणों की गति तेज हो जाती है। जैसे आपने देखा होगा कि पानी, पानी को जब आप बॉयल करते हैं, उबालते हैं, तो कितना तेजी से उसके कण ऊपर नीचे होने लगते हैं। इसका मतलब क्या है कि जैसे वो पदार्थ गर्म हुआ तो उसमें जो गतिज ऊर्जा है वो बढ़ जाती है और कण बहुत तेज गति करने लगते हैं। पदार्थ के कण अपने आप ही एक दूसरे के साथ अंतःमिश्रित हो जाते हैं, मतलब पदार्थ के कण अपने आप ही एक दूसरे में अंतःमिश्रित मतलब मिल जाते हैं। ऐसा कणों के रिक्त स्थानों में समावेश के कारण होता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि पदार्थ के बीच में क्या है, रिक्त स्थान, और रिक्त स्थान है तो कोई ना कोई पदार्थ वहां आकर मिल जाएगा। दो विभिन्न पदार्थों के कणों का स्वतः मिलना विसरण कहलाता है, ठीक है। दो अलग-अलग प्रकार के यदि पदार्थ हैं, यदि वो स्वतः मिल जाएंगे, अपने आप मिल जाएंगे, तो उस प्रक्रिया को क्या कहेंगे, उस प्रक्रिया को विसरण कहेंगे। तो इतना ही आपको समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं तो देखिए पदार्थ के बारे में, पदार्थ के कणों के बीच एक बल कार्य करता है। क्या करेगा, एक बल कार्य करेगा। यह बल कणों को एक साथ रखता है, इसे अंतराणुक बल भी कहा जाता है। अब जो पदार्थ के कण हैं उनके बीच में एक फोर्स लग रहा है, बल लग रहा है, और यह बल जो कण हैं उनको क्या करेगा, एक साथ रखेगा, और इस बल को क्या कहेंगे, अंतराणुक बल कहेंगे। प्रत्येक पदार्थ में यह आकर्षण बल अलग-अलग होता है। जितने भी पदार्थ हैं सभी में यह आकर्षण बल क्या होगा, अलग-अलग होगा। इन्हीं बलों के कारण पदार्थ अवस्थाएं बनती हैं, और जो ये अंतराणुक बल है इसी बल के कारण क्या होगा, पदार्थ का अवस्था बनेगा। पदार्थ की तीन अवस्थाएं होती हैं, आप सभी लोगों ने पढ़ा होगा, ठोस, द्रव और गैस, ठीक है। पदार्थ की ये अवस्थाएं उनकी कणों की विभिन्न विशेषताओं के कारण होता है। पदार्थ का जो ये अवस्था है, तीन अवस्था, ठोस, द्रव और गैस, तो ये इन, इनमें विभिन्न प्रकार के अलग-अलग विशेषताएँ पाई जाती हैं जिसके कारण ऐसा होता है। बल लगाने पर ठोस टूट सकते हैं लेकिन इनका आकार नहीं बदलता। अब किसी भी पदार्थ पर ठो, ठोस पदार्थ पर बल लगाएँगे तो टूट जाएगा लेकिन उसका आकार नहीं बदलेगा। द्रव का कोई अपना आकार नहीं होता है, जिस बर्तन में इसे रखते हैं ये उसी का आकार ले लेता है, परंतु द्रव का आयतन होता है। कहने का मतलब है जैसे पानी, पानी क्या है, लिक्विड है, तो उसको जिस बर्तन में रखेंगे वो उसी बर्तन का आकार ले लेगा, ठीक है। लेकिन ध्यान रखिएगा जो पानी है उसका क्या होगा, आयतन होगा। द्रव में ठोस, द्रव और गैस तीनों का मिश्रण संभव है। मतलब जो पानी है उसमें ठोस भी मिल सकता है, गैस भी मिल सकता है और दूसरा विलयन भी मिल सकता है, मतलब द्रव भी मिल सकता है। विसरण संभव है इसमें। अगला पॉइंट देखेंगे। अगला पॉइंट है ठोस की अपेक्षा द्रवों में विसरण की दर अधिक होती है। अब जो ठोस है उसकी अपेक्षा विसरण की दर अधिक होगा किसमें, द्रव में। यही कारण है कि द्रव अवस्था में पदार्थ के कण स्वतंत्र रूप से गति करते हैं। ठोस की अपेक्षा द्रव के कणों में रिक्त स्थान भी अधिक होता है। मतलब जो ठोस है उसके अपेक्षा जो द्रव है, जो पानी है, उसमें क्या होगा, रिक्त स्थान ज़्यादा होगा। ठोसों एवं द्रवों की तुलना में गैसों की संपीड्यता काफ़ी अधिक होती है, ठीक है। मतलब जो ठोस है और जो द्रव है तो इनकी तुलना में जो गैस है तो इसमें संपीड़ता मतलब सघनता बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है ना। तापमान एक दाब में परिवर्तन कर पदार्थ की अवस्थाएँ बदली जा सकती है। मतलब तापमान और दाब में परिवर्तन यदि करेंगे तो उस पदार्थ की अवस्थाएँ बदल जाएँगी। जैसे आपने देखा होगा लोहे को, लोहे को जब हम गर्म करते हैं तो क्या होता है, उसका आकार बदलने लगता है और लोहा गर्म होने के बाद उसे किसी भी आकार में परिवर्तित किया जा सकता है। जिस तापमान पर कोई ठोस पिघलकर द्रव बन जाता है वह इसका ताप उस पदार्थ का गलनांक कहलाता है। अब देखिए यहाँ एक इंपॉर्टेंट लाइन है, वो इंपॉर्टेंट चीज क्या है, तो जिस तापमान पर कोई ठोस पिघल कर क्या बन जाता है, द्रव बन जाता है, तो इसको क्या कहेंगे, उस पदार्थ का गलनांक कहेंगे, ठीक है ना, मेल्टिंग पॉइंट कहेंगे। आगे बढ़ते हैं, तो देखिए, गलने की प्रक्रिया यानी ठोस से द्रव अवस्था में परिवर्तन को संगलन कहते हैं। मतलब गलने की जो प्रक्रिया है, जैसे ठोस है, बर्फ है, ठीक है ना, क्या है, बर्फ है, और बर्फ जब पिघल कर क्या बन जाएगा, पानी बन जाएगा, तो इसको क्या कहेंगे, संगलन। क्या कहेंगे, संगलन। या फिर लोहा है, क्या है, लोहा है, इसको हमने बहुत ज़्यादा ताप दिया, गर्म किया और ये पिघल कर क्या बन गया, लिक्विड फॉर्म में हो गया, लिक्विड फॉर्म में चला गया, तो इसको क्या कहेंगे, संगलन कहेंगे। गलने की प्रक्रिया के दौरान गलनांक पर पहुंचने के बाद जब तक कोई पदार्थ पूरी तरह गल नहीं जाता, तापमान नहीं बदलता, तापमान नहीं बदलता है, ठीक है ना। देखो, गलने की प्रक्रिया के दौरान गलनांक पर, ठीक है ना, जब कोई पदार्थ पूरी तरह नहीं गल जाएगा, तापमान नहीं बदलेगा उसका, ठीक है, चाहे उसमें और भी ऊष्मा दे दी जाए, चाहे किसी पदार्थ में कितना भी ऊष्मा दी जाए, यदि वो गलनांक तक पहुंचने के बाद नहीं गलेगा तो उसका तापमान नहीं बदलेगा। पदार्थ के कणों के आकर्षण बल को बदलने के लिए ताकि अवस्था में परिवर्तन हो सके तापमान में बिना कोई वृद्धि दर्शाए पदार्थ पर पदार्थ उस अतिरिक्त ऊष्मा को अवशोषित कर लेता है। यह ऊष्मा पदार्थ में छुपी रहती है जिसे गुप्त ऊष्मा कहते हैं। कहने का मतलब यह है सीधा सी बात कि कोई भी पदार्थ को हम गलाना चाहेंगे लेकिन वो गलेगा नहीं, लेकिन क्या होगा, उसमें अतिरिक्त ऊष्मा जो भी आएंगे उसको वो एब्जॉर्ब कर लेगा, अवशोषित कर लेगा, जि, जिसे इस ऊष्मा को क्या कहेंगे, गुप्त ऊष्मा, मतलब छुपी हुई ऊष्मा। अगला देखते हैं संगलन की प्रसुप्त ऊष्मा। वायुमंडलीय दाब पर एक किलोग्राम ठोस को उसके गलनांक पर द्रव में बदलने के लिए जितनी ऊष्मीय ऊर्जा की आवश्यकता होती है उसे संगलन की प्रसुप्त ऊष्मा कहते हैं। अगली परिभाषा क्या है, संगलन की प्रसुप्त ऊष्मा। संगलन की प्रसुप्त ऊष्मा, तो संगलन की जो प्रसुप्त ऊष्मा है, संगलन की प्रसुप्त ऊष्मा, तो देखिए संगलन की प्रसुप्त ऊष्मा क्या कहलाता है, वायुमंडलीय दाब पर एक किलोग्राम ठोस को, मतलब जो पर्यावरण दाब है उस पे एक किलोग्राम ठोस को उसके गलनांक पर, ठीक है ना, ठोस को किस में बदलेंगे, लिक्विड में बदलेंगे, और लिक्विड में बदलने के लिए जितनी ऊर्जा की आवश्यकता होगी उसे उस पदार्थ का संगलन की प्रसुप्त ऊष्मा कहते हैं।
अगला पॉइंट देखते हैं, वायुमंडलीय दाब पर वह तापमान जिस पर द्रव उबलने लगता है। मतलब वायुमंडलीय दाब पर वह क्या होगा, तापमान, जिस ताप पर क्या होगा, वह द्रव उबलने लगेगा। इस ताप को उस पदार्थ का क्वथनांक कहेंगे, ठीक है ना। मान लो एक क्या ले लिए, पानी ले लिए और प-, पानी को बर्तन में रख दिए, और जितने ताप पर वह पानी क्या होने लगेगा, उबलने लगेगा, तो उसको उसका क्या कहेंगे, क्वथनांक कहेंगे। जल का क्वथनांक 100 डिग्री सेल्सियस या 373 कैलोरी है, ठीक है ना। अब यहाँ ध्यान देना, इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि पानी का जो क्वथनांक है वो कितना है, 100 डिग्री सेल्सियस। मतलब 100 डिग्री सेल्सियस पर पानी उबलने लगता है, या फिर 373 कैलोरी, 373 कैलोरी तापमान पर पानी उबलने लगता है। अगला पॉइंट देखो, द्रव अवस्था में परिवर्तन हुए बिना ठोस अवस्था से सीधे गैस और वापस ठोस में बदलने की प्रक्रिया को ऊर्ध्वपातन कहते हैं, मतलब सब्लिमेशन कहते हैं। क्या कहेंगे, सब्लिमेशन। मतलब जैसे कोई भी पदार्थ है तो वो सीधे ठोस अवस्था से गैस में परिवर्तन होगा और गैस से वापस क्या बदल, किसमें बदल जाएगा, ठोस में। तो इस प्रक्रिया को क्या कहेंगे, ऊर्ध्वपातन कहेंगे, सब्लिमेशन कहेंगे। जैसे कपूर, क्या होता है कपूर, ठीक है ना। तो कपूर क्या हो जाता है, ठोस से डायरेक्ट किसमें, गैस में परिवर्तित हो जाती है। ठोस से डायरेक्ट किसमें, गैस में परिवर्तित होती है। तो इस प्रक्रिया को क्या कहेंगे, ऊर्ध्वपातन। तो आपको ये समझ में आया होगा। पदार्थ के कणों के बीच दूरी में परिवर्तन होने के कारण पदार्थ की विभिन्न अवस्थाएं बनती है। पदार्थ के कणों के बीच जितनी दूरी होगी वैसे ही पदार्थ की क्या बनेगा, अवस्था बनेगा। अगला पॉइंट देखते हैं इसमें, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड द्रव अवस्था में आए बिना सीधे गैस में परिवर्तित हो जाती है। यही कारण है कि ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क बर्फ, ड्राई आइस कहते हैं। मतलब जो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड होगा वो सीधे ठोस से किसमें परिवर्तित होगा, तो वो ठोस से सीधे गैस में परिवर्तित होगा। और यही कारण है कि जो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड है उसको ड्राई आइस कहते हैं। क्या कहते हैं, ड्राई आइस। क्या कहेंगे, ड्राई आइस, ठीक ना। तो यदि एग्जाम में आए कि ड्राई आइस क्या है, तो क्या है, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक ना। इसको क्या कहते हैं, ड्राई आइस। आगे बढ़ते हैं, तो देखते हैं, क्वथनांक से कम तापमान पर द्रव्य के वाष्प में परिवर्तन होने की प्रक्रिया को वाष्पीकरण कहते हैं। मतलब जितने तापमान पर पानी उबलने लगेगा, ठीक है, जितने तापमान पर पानी उबलेगा और उबलने के बाद जो पानी है वो किसमें परिवर्तित हो जाएगा? वाष्प में। किसमें परिवर्तित होगा? वाष्प में। तो ये जो वाष्प में परिवर्तन हुआ तो इस प्रक्रिया को क्या कहेंगे? वाष्पीकरण कहेंगे, ठीक है। और जो वाष्पीकरण है इससे क्या आएगा? शीतलता, मतलब ठंडेपन का अनुभव होगा। किससे? वाष्पीकरण से। तो आज का ये वीडियो यही समाप्त करते हैं। जो हमारा अध्याय था हमारे आसपास के पदार्थ, ये यही समाप्त होता है। यदि आपको इसके क्वेश्चन आंसर की ज़रूरत होगी तो आप कमेंट्स करके बता सकते हैं, हम इसका क्वेश्चन आंसर भी आपको करा देंगे। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अध्याय के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।